नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान हाई कोर्ट भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, वैकेंसी के बारे में पूरी अपडेट आपको देने वाले हैं कि आपका रिजल्ट कब तक आने वाला है। दोस्तों रिजल्ट के अपडेट के रिगार्डिंग इस वीडियो को मैंने बनाया है कि कौन सी डेट को आपको यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिलेगा। फाइनल रिजल्ट आपका उसी डेट को आएगा। उसके आगे आपको बता दूं कि जो भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा वो कब तक आपका करवाने की प्रोबेबिलिटी रहने वाली है और फाइनल ज्वाइनिंग आपकी कब तक होगी। इसके अलावा यहाँ पे कौन से जो आपके जिला मुख्यालय वहाँ पे कितनी सीटें खाली है इसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि high court LDC का रिजल्ट कब तक आने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे प्रबल पॉसिबिलिटी आपकी बताई जा रही है कि 12 तारीख की शाम को आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, 12 तारीख को आपका यहाँ पे रिजल्ट आ सकता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें फाइनल मेरिट लिस्ट की, उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी पहले से बना दिया है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको कितना टाइम दिया जाएगा, तो दोस्तों रिजल्ट आने के बाद में मैक्सिमम 15 दिन का ही टाइम आपको मिलेगा डीवी के लिए। तो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी कर लेना है। डॉक्यूमेंट्स आपको मैंने ऑलरेडी बता दिए हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने हैं। कुछ लोगों को यहाँ पे डाउट हो रहा था कि यहाँ पे 10वीं और 12वीं में सर्टिफिकेट कौन सा सही होता है। दोस्तों ये मैंने जो बताया था कि अलग से जो सर्टिफिकेट होता है वो 2009 के पहले के कैंडिडेट्स के लिए है, क्योंकि उस टाइम में मार्कशीट अलग आती थी और सर्टिफिकेट अलग आता था। लेकिन अभी यहाँ पे जिसमें डेट ऑफ बर्थ लिखी होती है उसी के अंदर ही आपकी मार्कशीट आ जाती है, तो आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा। एक यहाँ पे जो पुलिस वेरिफिकेशन के अंदर कंफ्यूजन हो रहा था, तो आपको बता दूं कि पुलिस वेरिफिकेशन क्रिमिनल रिकॉर्ड्स के लिए चेक किया जाता है, जबकि सर्टिफिकेट जो होता है आपका चरित्र प्रमाण पत्र वो आपको स्कूल या कॉलेज से बनवाना पड़ेगा। इसमें भी कई लोगों को डाउट्स हो रहे थे। और दोस्तों जो आपको बता दूं कि जो डॉक्यूमेंट्स आप सारे रेडी करोगे, अगर आपके किसी भी डॉक्यूमेंट्स में अगर नाम में एरर है या किसी चीज़ में भी एरर है तो उसके लिए आपको अलग से एक एफिडेविट बनवाना पड़ेगा। अगर किसी ने भी यहाँ पे एफिडेविट नहीं बनवाया है तो आपका पाँच सौ रुपये का स्टाम्प लगेगा, उस पर जाकर के आप एफिडेविट बनवा सकते हैं। जो भी आपके करेक्शंस होंगे वो आपके यहाँ पे फाइनली आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप एफिडेविट देके सही कर सकते हैं कि यहाँ पे इस नाम में ये एरर है लेकिन दोनों ही कैंडिडेट सेम है, ऐसे करके आप एफिडेविट बनवा सकते हैं। दोस्तों आपको सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी रखने हैं, आपका बहुत जल्दी रिजल्ट आने वाला है और final cut off का मैंने वीडियो बना दिया, आप जाकर के चेक कर सकते हैं। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।